कोरोना का प्रकोप ऐसा है कि ये दिनों दिन बढ़ रहा है, लेकिन अब इसको आए इतने दिन हो गए हैं कि लोगों ने इसके साथ जीना सीख लिया है और अब लोग इसकी वजह से और दिन अपना काम धंधा बंद भी नहीं रख सकते। इसलिए कोरोना के बढ़ने के साथ ही अब लोग अपनी पुरानी कोरोना से पहले वाली जिंदगी में लौट चुके हैं और काम धंधे में जुट चुके हैं। अब पप्पन सिंह भी अपने मजदूरों को बुलाने की तैयारी कर रहे हैं। जी हां, वही पप्पन सिंह जो दिल्ली में सालों से मशरूम की खेती कर रहे हैं। बाहरी दिल्ली स्थित बख्तावरपुर इलाके के तिगीपुरी गांव में रहते हैं। पप्पन सिंह ने ही मई महीने में अपने यहाँ काम करने वाले प्रवासी मजदूरों की वैसी हालत नहीं होने दी थी जैसी बाकी प्रवासियों की हो रही थी। उन्होंने अपने यहाँ काम करने के लिए bihar से आने वाले मजदूरों को फ्लाइट से उनके घर भिजवाया था और अपने इस फैसले के साथ उन्होंने इंसानियत की एक बड़ी मिसाल पेश की थी, क्योंकि उन्हें मजदूरों के दर्द का एहसास हुआ था। अब वही पप्पन सिंह फिर वही नेक काम करने जा रहे हैं। भेजे गए अपने 10 मजदूरों को काम पर बुलाने के लिए फ्लाइट की टिकट बुक करा रहे हैं। पप्पन सिंह ने भेजे गए 10 मजदूरों के अलावा 10 और मजदूरों को फ्लाइट से बुलाने का फैसला लिया है। वो 10 और मजदूरों को अपने यहाँ इस कोरोना काल में रोजगार देने जा रहे हैं। किसान पप्पन सिंह ने अपने मजदूरों को bihar से वापस दिल्ली बुलाने के लिए करीब 1 लाख रुपए का खर्चा किया है, क्योंकि उनके साथ पिछले 20 साल से काम करने वाले मजदूरों की पप्पन सिंह कद्र करते हैं। आने वाले 20 मजदूरों में से 10 मजदूर ऐसे होंगे जो पहली बार फ्लाइट में बैठेंगे। 27 अगस्त को पप्पन सिंह के 20 मजदूरों का टोला IGI airport पर पहुंच जाएगा और फिर अपनी मशरूम की खेती का काम शुरू करेगा। 27 अगस्त को दिल्ली पहुंचने वाले एक मजदूर नवीन सिंह से इस बारे में बात की गई तो उन्होंने बताया कि वो प्लेन में बैठने के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं, लेकिन नर्वस इसलिए नहीं है क्योंकि लॉकडाउन की वजह से घर जाते वक्त वो प्लेन में बैठे थे। जब पप्पन सिंह अपने साथी मजदूरों को प्लेन से भेज रहे थे तब मजदूरों में काफी उत्साह था। जब उन्होंने अपने परिजनों को इस बारे में बताया था तो पहली बार तो उन्हें विश्वास ही नहीं हुआ था। पप्पन सिंह ने उस वक्त अपने मजदूरों को 3-3 हजार रुपए बख्शीश भी दी थी और साथ ही कहकर भेजा था कि उन्हें अगर bihar में कोई दिक्कत होती है तो वो और भी पैसे भेजेंगे। पप्पन सिंह का साफ कहना है कि पिछले 25 साल में इन लोगों के साथ उन्होंने घर परिवार जैसा रिश्ता बना लिया है और उसके बाद मजदूरों को तकलीफ से गुजरता वो नहीं देख पाएंगे, इसलिए उनका फ्लाइट में टिकट बुक कराया है। हर साल पप्पन सिंह अपनी 3 एकड़ की भूमि पर मशरूम की खेती करते हैं, जिसे करने के लिए ये मजदूर bihar से आते हैं और मशरूम हो जाने के बाद फिर अपने घरों को लौट जाते हैं। इस बार कोरोना की वजह से माहौल दूसरा था, इसलिए पप्पन सिंह ने अपने मजदूरों को प्लेन से भेजा था और अब प्लेन से ही बुलाने के इंतजामात कर लिए हैं।